स्वेडन की जलवायू कारिकर्टा ग्रेटा थनबर को स्वेडिश हिमन राइट्स प्राइज की जूरी ने राइट लाइवलिहुड अवार्ड से सम्मानित किया है। स्वेडन की जलवायू कारिकर्टा ग्रेटा धनबर को बुधवार को राइट लाइवलिहुड अवार्ड से सम्मानित किया गया। स्वेडिश हिमन राइट्स प्राइज की जूरी ने बताया कि इस अवार्ड को वेकल्पिक नोबेल पुरुसकार भी कहा जाता है। उन्हें ये पुरुसकार जलवायू परिवर्तन को लेकर पूरे विश्व का ध्यान इस ओर खीचने और जल्द कदम उठाने की मांग को लेकर दिया गया है। ग्रेटा धनबर के साथ साथ इस साल ये अवार्ड तीन अने लोगों को भी दिया गया है। इनमें मुरुको की मानव अधिकार कारेकरता अमीन ताव हैदर, चीन में महिलाओं के अधिकार के लिए काम करने वाली वकील गोज जियान मेई और ब्रेजील में एमजॉन के जंगलों को बचाने के लिए एहम भूमी का निभाने वाली डबी कोपेन वारा को भी इस अवार के लिए भी नॉमिनेट किया गया है अगर दिसंबर में उन्हें ये अवार्ड मिलता है तो वो इसे पाने वाली सबसे युवा शक्सियत होंगी 16 साल की ग्रेटा थनवर्ग ने वैश्विक जलवायू आंदोलन, Fridays for Future और स्कूल स्ट्राइक फॉर क्लाइमेट नाम के आंदोलन के शुरुआत अगस्त 2018 में की थी उन्होंने स्कूल जाना बंद कर स्वेडन की संसत के सामने अकेले वैठ कर प्रदर्शन भी किये थे आरुशी पुन्दीर, GoNews